दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए DESI DRIVING SCHOOL को और प्रेस कीजिए बेल नोटिफिकेशन आइकन को हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि और आप देख रहे हैं DESI DRIVING SCHOOL। एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पे। तो आज हम बात करने वाले हैं Premium फ्यूल्स के बारे में। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि नॉर्मल fuel और Premium fuel में अंतर क्या होता है, क्यों Premium fuel इतने महंगे होते हैं, क्यों Premium fuel के रेट नॉर्मल से ज़्यादा होते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बात करूंगा यहाँ पर octane नंबर की, जिसको आप octane rating भी कहते हैं। ये एक्चुअली एक मेजरमेंट है। इसका मतलब ये है कि जितना ज़्यादा octane number, octane rating fuel की ज़्यादा होगी, उतना ज़्यादा उसकी नॉकिंग प्रॉपर्टी कम होगी, मतलब वो engine में नॉकिंग को रेजिस्ट करेगा। अब नॉकिंग क्या होती है दोस्तों, जब, जब fuel हमारा कंप्रेस होता है पावर स्ट्रोक के दौरान, तब वो engine के अंदर होने वाले कंप्रेशन से और हीट से उसमें fuel प्री इग्नाइट हो जाता है। स्पार्क प्लग से जलने से पहले वो fuel वहाँ पर बर्न हो जाता है, जिससे कि engine में नुकसान होता है। Engine में क्या-क्या नुकसान होते हैं? सबसे पहला नुकसान है पावर लॉस, दूसरा wear and tear inside the component of engine. Engine के कंपोनेंट वियर एंड टीयर हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं नॉकिंग से। और तीसरा, आपको fuel प्रॉपरली बर्न नहीं होता, fuel की एफिशिएंसी कम हो जाती है। octane नंबर या फिर octane rating आप कह सकते हैं, वो नॉकिंग को रजिस्ट करती है। और जो नॉर्मल, जो Regular पेट्रोल्स होते हैं की octane rating B S four के कारण अभी इंडिया के अंदर 91 हो चुकी है। इससे पहले 87, किसी का 89 और किसी का 90 हुआ करता था। लेकिन जो अब बी एस फोर के एमिशन स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग मिनिमम जो octane नंबर है वो पेट्रोल का, वो 91 हो गया है थ्रू आउट द कंट्री। कोई भी पेट्रोल पंप वाला जो मेट्रो सिटीज़ में खास कर की हो सकता है कहीं पर अभी लो octane rating वाला पेट्रोल यूज़ कर रहे हो, मुझे नहीं पता, लेकिन जो मेट्रो सिटीज़ है उसमें जो नॉर्मल और Regular पेट्रोल जिसको कहते हैं उसको वो 91 octane rating का ही मिलने, मिलेगा। और जो इससे ज़्यादा रेटिंग के पेट्रोल होते हैं, fuel होते हैं, वो Premium फ्यूल्स में आते हैं, उनकी octane rating 91 से ज़्यादा होती है। और जो हाईएस्ट और octane rating वाला पेट्रोल अभी है वो है स्पीड 99, जिसकी octane rating 99 है। बात आती है क्या आप इसे अपनी गाड़ी में यूज़ कर सकते हैं। ये डिपेंड करता है आपकी गाड़ी की कंप्रेशन रेशियो में। अगर आपकी गाड़ी का कंप्रेशन रेशियो हाई है, मतलब वो हाई प्रेशर क्रिएट करेगी, और अगर आप high pressure high compression ratio वाले engine के अंदर आप लो octane rating का fuel अगर यूज़ करते हैं तो डेफिनेटली नॉकिंग होगी, प्री इग्नाइट होगा। एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक कार है जिसका कंप्रेशन रेशियो है 10.1 और दूसरी कार है जिसका कंप्रेशन रेशियो है 12.1। तो जाहिर सी बात है 12.1 कंप्रेशन रेशियो वाले engine में हाई रेटिंग का, High octane rating का पेट्रोल चाहिए। अगर आप उसमें लो octane rating का पेट्रोल यूज़ करते हैं तो नॉकिंग होगी आपके engine के अंदर, जिससे कि आपको मैंने बताया था power loss, engine wear and tear और लो माइलेज, ये तीनों चीज़ आपको फेस करनी पड़ेगी। लेकिन आजकल engine में नॉकिंग को रोकने के लिए, नॉकिंग को कम करने के लिए नॉकिंग सेंसर का यूज़ हम अभी कर रहे हैं engine के अंदर अपने, जो कि स्पार्क टाइमिंग को डिले कर देता है, जिससे कि नॉकिंग को प्रिवेंट कर सकते हैं। लेकिन उस दौरान उस दौरान पावर लॉस हो जाता है। हमें जिस engine से जितनी एक्सपेक्टेशन हमने लगा रखी थी उतनी पावर नहीं मिल पाती नॉकिंग के कारण। Premium fuel का एक और फ़ायदा है, उसके अंदर कुछ एडिटिव्स ऐसे होते हैं, कुछ क्लीनिंग एजेंट होते हैं जो आपके engine के अंदर जो कार्बन डिपॉजिट होते हैं, चाहे वो आपके पिस्टन के ऊपर हो, कंबशन चैम्बर के अंदर हो, आपके वॉल पे हो या फिर fuel ओपनिंग पे हो, उस कार्बन को वो क्लीन करते हैं। एज ए क्लीनिंग एजेंट भी काम करता है आपका Premium fuel. तो अब क्वेश्चन आता है कि आपने अपनी गाड़ी में यूज़ करना चाहिए या नहीं। मेरा ओपिनियन ये है कि आपने अपनी यूज़र मैनुअल में देखना चाहिए कि उसमें आपके मैन्युफैक्चरर द्वारा क्या रिकमेंड किया हुआ है, कितने octane rating का fuel आपको रिकमेंड किया है उसने, उसके अकॉर्डिंग आपने fuel जो है अपनी गाड़ी में डलाना है। मान लीजिए आपकी गाड़ी का कंप्रेशन रेशियो है ten point ten ratio one और आपके मैन्युफैक्चरर ने कहा है कि इसमें 91 octane rating का fuel आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप उसमें 95 octane rating का fuel अगर आप डालते हैं तो आप एक्स्ट्रा कॉस्ट दे रहे हैं। क्यों? क्योंकि आपका engine कैपेबल है 91 octane rating वाले पेट्रोल में सेम एफिशिएंसी देने के लिए। वही चीज़ जब आपको 91 octane rating वाले पेट्रोल में आपका engine ठीक तरीके से काम कर रहा है, बिल्कुल अपनी 100% एफिशिएंसी के साथ जितनी उसकी होनी चाहिए, तो आप 95 octane rating का fuel इस्तेमाल करके आप अपने पैसे वेस्ट कर रहे हैं। बट हाँ, अगर आप, आप एज ए क्लीनिंग एजेंट आप इसको यूज़ में लाते हैं जिससे कि आपके engine के अंदर की क्लीनिंग होगी, तो मैं रिकमेंड करूंगा कि 10 से पंद्रह हज़ार किलोमीटर अपनी गाड़ी Regular fuel में चलाने के बाद एक बार फुल टैंक करवाइए प्रीमियम ऑयल का, जिससे कि आपकी जो गाड़ी में कार्बन डिपॉजिट है, जो भी गाड़ी के engine के अंदर की गंदगी है, वो साफ़ हो जाए एक बार में। ये चीज़ मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप कुछ टाइम इंटरवल के बाद आप नॉर्मल fuel यूज़ करने के बाद उसको Premium fuel को as a cleaning agent use करें। तो कंक्लूज़न क्या निकलता है यहाँ पर? कंक्लूज़न ये निकलता है कि High octane rating वाले fuel, या फिर आप उसे Premium fuel भी बोल सकते हैं, वो सिर्फ हाई कंप्रेशन रेशियो वाले engine या फिर हाई परफॉर्मेंस वाले engine के लिए ही बना होता है। आप अगर उसको अपनी नॉर्मल engine में यूज़ करेंगे तो वो कोई बड़ा डिफरेंस नहीं देगा आपको। अगर आप हाई परफॉर्मेंस वाले engine में आप नॉर्मल Regular fuel यूज़ करेंगे तो आपको प्रॉपर परफॉर्मेंस दे नहीं पाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि क्या आपने Premium fuel का यूज़ करना है, अगर करना है तो किस कंडीशन में करना है, क्यों करना है। ये थी मेरी तरफ से एक छोटी सी कोशिश आपको अवेयर करने के लिए। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।